देश में कोरोना संकट की वजह से अर्थव्यवस्था पर भी बड़ा असर पड़ा है। इस बीच गुरुवार को भारत सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। फैसले के अनुसार केंद्रीय कर्मचारियों को मिलने वाले DA यानी महंगाई भत्ते की बढ़ी हुई इंस्टॉलमेंट पर रोक लगा दी गई है। महंगाई भत्ते की बढ़ोतरी पर लगी ये रोक 1 जुलाई 2021 तक जारी रहेगी। वित्त मंत्रालय की ओर से जारी किए गए आदेश के अनुसार 1 जनवरी 2020 से जो केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनधारियों को DA की इंस्टॉलमेंट मिलने वाली थी, उस पर रोक लगा दी गई है। वहीं 1 जुलाई 2020, 1 जनवरी 2021 से मिलने वाली अतिरिक्त इंस्टॉलमेंट पर रोक लगा दी गई है। इस इंस्टॉलमेंट पर रोक लगाने से सरकार को करीब सैंतीस हजार करोड़ रुपए की बचत होगी।